है लो दोस्कों गुड ओफिन निग फुर्ट अलव फ्यू दिस इंजेनियर अमाशिक फ्रम प्रेड़ो ट्लासिस ठीक है आज मैं आपको बढ़ा हस्तार टपीक बताए जा रहा हूं लुट्स के बारे में जितने भी बात की जाए कम है क्योंकि रूट्स हर एक कंपीटिशन में पूछा जा रहा हर एक कंपीटिटिव एक्जाम में पूछा रहा और आज की इस वीडियो लेक्चर के बाद अगर रूट्स के सवाल तीन सेकंड के अंदर नहीं बने तो आप अप रूट ऑफ फर्टीटू प्लस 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 फर्टीटू यह आपने देखा ही होगा य कि अंगर तो रूट्ट के अंदर निदर ड्म्ंघ घर सेमे होगा तो आपक्या किई जिए वि एलिस्कोथ आप 20 को क्यों पर q 2 कोई डो न्या बार तो इसका जैसे की 6 into 7 पना जैसे की 500 गॉत 6 तो 6 x 7, 42 अब देख रहे हैं हम यहां प्लस है, हर एक जग क्या देख रहा है, साइन क्या है, प्लस धनात्मक्चिन है, तो अगर प्लस हो, तो आप इन में से जो बड़ा बाला होगा उसको आप ले लिजी, इसका एंसर कितना हो जाएगा जी, 7, जैसे कोई एक और क्वेस्टन सोचते हैं हम लोग, second question, this is 90 plus, under root of 90 plus, under root of 90 plus, dash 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 t, infinite, अगर ये सवाल है, तो 90 को, ऐसे हम कौन सब दो संख्या को गुना करें, कि 90 दिया जाए, और वो दोनों संख्याओं का अंतर एक हो, तो देख ये, 90 को ऐसे हम लिख सकते हैं, जैसे 45 x 2, तो 90 हो जाएगा, 45 x 2, ये 90 हो नहीं है, तो हमें क्या लेना पड़ेगा, 10 x 9, 10 x 9, ये आजाएगा हमारा 90, और इसमें हमारा difference भी एक है, तो जब हम plus का बात करेंगे, तो इसमें बड़ा वाला को लेंगे, यारे क्यों बड़ा वाला कोन है, 10, 10 और 9 में बड़ा कोन है, 10, तो इसका answer क्या जाएगा, 10, ठ कर लिजेगा, और अगर कोई screen swap लेना चाहते हैं, तो screen swap ले लिजे, अब मात्या type 2 के सवाल में, ठीक है, तो type 2 के सवाल में, अगर इसी तरह के सवाल हो, और minus में अगर पूछा जाएगा, let us suppose that type 2, type 2 के सवाल में, अगर आप मान लिजे, under root of 30, minus, under root of 30, minus, under root of 30, minus, dash, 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 infinite, अगर 30, minus, 30, minus, 30, minus, root में चलता जारा, चलता जारा, तो इसका क्या answer होगा, तो 30 को आप फिर से वही काम कीजिए, दो ऐसा number सोचिए, जिसको गुना करने पर 30 आजाए, और उसका difference कि कितना हो, एक हो, तो 30 को हम लोग लोग लिखें, 10, गुना 3 भी 30 होता है, लेकिन 10 और 3 का difference साथ हो जाता है, जो हमको नहीं लेना है, तो यहां पर हम क्या लेने, 6 into 5, तो 6 and 5 का difference कितना है, 1 है, अच्छा, अब देखते हैं कि इसमें बड़ा वाला या चोटा वाला, तो हम देख रहे हैं, तो यह माइनस साइन चलता जारा, तो माइनस साइन के समय में क्या लेते ह अगर अनंत तक ऐसे ही चलते रहा है, 110 minus root में चलता रहेगा, 110 minus, 110 minus, तो हम इसमें क्या करें, 110 को ऐसाथ 2 संख्या सोचिए, जिसको गुना करने पर 110 भी आ जाए, और उन दोनों संख्याओं के बीच का अंतर, एक हो, यानि 11 into 10, मेरा ये 2 संख्या रेखिए, 11, 10, 110 भी आता ह है, और 11 और 10 के बीच का अंतर कितना होता है, एक होता है, तो हम कौन सा संख्या लेंगे, 11 या 10, ये सबार उठता है, तो हम देख रहे हैं, minus sign यूज हो रहा है, तो minus sign के समय में कौन सा लेते हैं, छोटा वाला, plus sign के समय में कौन सा लेते हैं, plus sign के समय में बढ़ा वाला, minus sign प्लस और माइनस में ही ओ लेकिन अगर इस प्रकाल से हो this is type 3 let us suppose a question this is 40 40 under root 40 under root 40 under root सब प्लस में चलता जा रहा है t in final तो इस तरह के सवाल में देखे कि 40 को हम अगर तोड़े तो कोई ऐसा दो संख्या सोचिए जिसका डिफरेंस किता हो 1 हो ऐसा कोई संख्या नहीं है जिस 10 इंटो 4 40 सब्सक्राइब तो इस तरह के सवाल में क्या करें तो याद रखेगा इसका बहुत सब्सक्राइब फॉर्मूला है एंड इस फॉर्मूला इस अंडर रूट ओफ 4N प्लस 1 प्लस 1 बाई 2 यह फॉर्मूला है इस तरह के सवाल में आप ऐसा कुछ फॉर्मूला यूज़ करने जारें जैसे 40 चालीस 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 प्लस नहीं है तो हम क्या करेंगी यह फॉर्मूला यूज़ करेंगे अब देखिए अगर यहाँ पर एंड के जैगा पर हम 40 पूट करें तो क्या होगा तो 4 इंटू 40 कितना होगे लिए जी अंडर रूट ओफ 160 देजा ध्यान दिजेगा 40-n के जैगा पर रखेंगे तो 40 इंटू 4 कितना होगा 160 और 160 प्लस 1 तो 161 ठीक है कोई प्रोल्म नहीं और बाहर में सब Tschau circa में अधी में प्लसस्वा日本 रखा और बड़ं किसी को कोई डाउट एक और पैसेल करते चली लेटस अपोह देसर सबस्ट व ऐसा नहीं इस रूग सूँज़ इनुख छेसा कोई दो संख्या नहीं खुज सकते हैं जिसका डिफरेंस वान हो अगर यहां पर 6 होता तो बाहत अलग था क्योंकि 6 को हम 2 संख्या इसा खुज सकते हैं 3 into 2 there is difference of 1 लेकिन 5 के case में 5 into 1 एक ही चीज़ सोच सकते हैं एक ही नंबर का 2 दो नंबर का सेट सोच सकते हैं 5 into 1 और उसका अंदर कितना हो जाता है 4 तो हमारे यह ट्रिक टाइप 1 वाला ट्रिक इसमें काम नहीं कर रहा है इसमें टाइच लिए फ्रूला क्या लगाए अंडरूट अट फॉर एंट प्लस वां प्लस वां प्लस वां वाई टू तो यहां प सुए टाइप 4 की बात अगल करें तो इसी सवाल में लेदाटाश कि माइन साइं रहे है यानि कि वैशा दो नंबर हम नहीं खोज पा रहे हैं जिसका सेट आप दो नंबर का सेट इसा नहीं गुरूट पा रहे जिसका डशूइन्स एक हो तो हम क्या करेंगे तो टाइप 4 प ज्ट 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 इन्फाइनट तैप 2 जैसा सवाल ही दिख रहा है आपको कि माइनस में चलता जा रहा है सेम नंबर है अंडर रूट के अंदर है तो इस टाइप के सवाल हम क्या करते हैं 4 का कोई ऐसा दो नाम नहीं ढूण सकते हैं जिसका multiple जाहे करने के बाद जिसका multiple हो 4 और हम उसका difference one देख लें तो ऐसा नहीं हो सकता 1 into 4 4 लेकिन 1 और 4 का difference 3 है 2 into 2 4 जिसका difference 0 है तो हमें यहां पर क्या करना पड़ेगा type 4 का formula सेम वही फ़र्मूला शिल्फ एक साइन का अनतर होगा यानि कि अंडर रूट आप 4 एंद प्लस 1 1 by 2, एक और सवाल लेके इसको clear करते हैं, let us suppose under root of 15 minus under root of 15 minus under root of 15 minus dash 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 infinity, अगर यही question हम इसे देखें कि 15 मैसे 15 मैस 15 मैस 15 यह चलता जा रहा है और 15 को हम ऐसा नहीं तोड़ सकते हैं कि जिसका दोनों number का difference एक हो, तो हम क्या करेंगे, फिर से type 4 में चले जाएंगे और type 4 का formula युश करेंगे, under root of 4 and plus 1 minus 1 by 2, तो यहां पर देखें, n का मांड क्या हो जागा जी, 15, 15, 4 जा, 60, 60 plus 1, 61, तो under root of 61 minus 1 by 2, किसी को कोई problem नहीं होनी चाहिए, अब हमारा type 5, type 5 क्या है जी देखें, बहुत simple सा चीज़ है, आप जो अब तक series पढ़ रहे थे, 1, 2, 3, 4 में, वो था plus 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 minus minus minus, अब अगर हम alternating sign का use करें, plus minus plus minus, तो इस प्रकार के सवाल में क्या करेंगे, कि let us suppose there is a question, under root of 10 plus under root of 10 minus under root of 10 plus under root of 10 dash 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 is infinite, अगर यहां plus minus plus minus, इस प्रकार से alternating sign का use हो रहा होगो, तो हम क्या करते हैं इसमें, कि इसमें हम एक छोटा सा formula का add करेंगे, formula को use करेंगे, देखिए यह formula क्या है, under root of 4 and minus 3 plus 1 by 2, बहुत दीजी है, वहां तो हमारा formula था type 3 और 4 में, यहां पर plus 1 रहा करता था, अभी हमारा यहां पर minus 3 आ गया है, तो 4 and minus 3 plus 1 यह plus use हो रहा है, क्योंकि यहां पर plus पहले है, और अगर यहां पर पहले minus रहता, तो यहां पर क्या हो जाता है, माइनस हो, हम अगला type में पढ़ेंगे, यहां पर plus use करेंगे, तो plus 1 by 2, m का value यहां पर 10 पूट करेंगे, तो 10 for the 40, 40 minus 3, 37, so there is the answer, 37 plus 1 by 2, किसी को कोई डाउट नहीं मना चाहिए, 4 into 10, 40, 40 minus 3, 37, 37, और बाहर नग प्लस 1 है, तो plus 1 by 2, यहां पर कहीं लोग गल्दी करते हैं, 37 plus 1, 38 लिख देते हैं, तो वहां पर यह गल्दी नहीं का भी, ठीक है, यह first question, second question, एक और question लेते हैं, under root of 7, plus under root of 7, plus under root of 7, sorry, यहां पर minus होगा, minus under root of 7, plus, dash, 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 in infinite, तो यहां plus minus, plus minus का series है, तो इसको क्या करें नहीं चीं, यहीं formula यूज करेंगे, तो यहां पर n का value क्या होज़ेगा, 7, 7 into 4 कितना होज़ेगा, 28, 28 minus 3, 25, तो under root of 25, plus 1, divided by 2, ध्यां दिज़ेगा, कि 7 into 4, 28, 28 minus 3, 25, तो under root of 25 का माहन कितना होथा, 5, 5 plus 1, 6, 6 by 2, यहां यहां पर answer आगया हमारा 3, ठीक है, अब अगर मान लिजिए, इस question में, अगर पहले minus होता तो क्या होता हो, और type 6 में हम देखें, तो चले type 6 की तरफ फट फट, बिल्कुल 3 second के answer, 3 second के अंदर, बिल्को आसानी से आप निकाल सेकते हैं, इसका answer, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तो under root of, let us suppose 8 minus, under root of 8 plus, under root of 8 minus, that's just infinite, अगर हम यहां पर 8 लेकर देखें, पहले minus है, फिर plus है, फिर minus है, फिर plus है, तो इसमें हमारा जो formula इस होने वाला, क्या होने वाला है, 4 and minus 3, यहां पर प्लस था, अब यहां पर माइनस होगा, क्योंकि पहले है, minus 1 by 2, इसका answer कितना हो जाएगा, एंद कामांग क्या रखेंगे, 8, तो 4 into 8, यानिकि 32, 32 minus 3, 29, तो under root of 29, minus 1 by 2, यह मारा answer हो, यह एक और question देखेंगे देखते हैं, under root of, let us suppose 6 minus under root of 6 plus under root of 6 minus dash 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 infinite, तो यहां पर हम देखेंगे, पहले minus है, तो यहां पर कॉंसर फॉर्मुला यूच करेंगे, यह minus 1 बाला, तो यहां कर हमारा 6 जो है, यहां फूट करेंगे, 6 into 4 की ताल यहां, 24, 24 minus 3, 21, under root of 21, minus 1, divided by 2, कोई प्रोब्लम, under root of 21, minus 1, divided by 2, let us understand the type 6 type of question, देखें, 6 type of questions जो होते हैं, वो काफी easy होते हैं, यह type 6 का questions जो है, sorry, यह 7 हो गया, हमारा 6 तो अल्रेडी पढ़ चुके हैं, तो under root of, let us suppose 5, 5, without sign, यहां पर क्या है, यहां पर आपको कोई सा sign नहीं दिख रहा है, plus, minus, alternative, कुछ नहीं दिख रहा है, तो इस तरह के सवाल में, आप direct, जो ही लिखा हुआ है यहां पर, आप उसी को answer समझ रहेंगे, यानि कि यहां पर answer क्या हो जाएगा जी, 5, दूसरा सवाल देखते हैं, under root of 6, under root of 6, under root of 6, under root of 6, dash, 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 to infinite, तो इसमें क्या हो जाएगा, क्या दिख रहा हैं, अगर यह गिंती से दिया हुआ है, तो क्या करें, तो टाइप 8 में हम क्या करते हैं, इसको समझते हैं, अगर मान लिजे यही सवाल को, हम लोगों ने कुछ किंती, जैसे, मान लिजे, तीन बार दिया, dash, dash, till infinite वाला term को यूज नहीं किया, तो हम क्या करेंगे, यहां तीन बार दिख रहा है, तो यहां पर एक formula आपको यूज करना पड़ेगा, जो कि काफी easy है, n to the power, 2 to the power n, minus 1, divided by 2 to the power n, देखिए यहां पर क्या होगा, ठीक है, तो यहां पर, आप क्या करेंगे, 2 to the power, यहां पर formula यूज कीजिए, n क्या है, तो 5, तो 5 को यहां पर 5 देख दीजिए, कितना बार repeat हुआ, तीन बार, तो यहां पर n का मांग क्या हो जेगा, 3, तो 2 to the power 3 is equal to 8, minus 1, 7, divided by 8, ठीक है, अब फिर से देखिए, n का मांग कितना है, तो जो लिखा हुआ है, यह कितना लिखा हुआ हुआ है, और उसके उपर power कितना है, 2 to the power n, minus 1, divided by 2 to the power n, तो आप यहां पर देखिए, 2 to the power n, कितना बार यह यूज हुआ है, तो 1, 2, 3 बार, तो यहाँ पर आप 2 की पावर 3, 2 की पावर 3 कितना होता, 8, 8-1, 7, 7 divided by 8, clear है, अगर हम एक दूसरा सवाल लेते हैं, under root of 3, under root of 3, under root of 3, under root of 3, यह 4 बार यूज हो, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 3 to the power, 3 to the power, 4 बार है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 2 to the power 4, यालिकि 16, 16 minus 1, that is 15, 15 divided by 16, यह हमारा answer गया, उमीद होगा, आपको हमारा वेडियो अच्छा लागा होगा, और इस वीडियो को थोड़ा सा बार बार करके हुमा का हुमा के देखिए, कोई भी टाइप भी सना ही किजिएगा, थोड़ा सा प्रैक्टिस किजिएगा, 2-4 सवाल इस पर, और आपक सीवी तरह के रूंट के कोईशन कर सकते हैं, थैंक्यू वेरी मच्छ, और इस तरह से लगातारा वीडियो देखते रहें, नए ने चेप्टर्स, नए ने टापिक्स कवर करते रहें, थैंक्यू वेरी मच्छ